वैसे एक चीज़ ज़रूरी होती है रिवीजन। रिवीजन अगर आप कर लेते हैं किसी चीज़ का तो वो चीज़ ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाती है। तो आज हम रिवीजन करवा देंगे आपको future tense का पूरा, ठीक है, यानी कि future indefinite, future continuous, future perfect, future perfect continuous. जो अभी मैंने फ्यूचर के चारों रूप बताए हैं, चारों प्रकार बताए हैं, फ्यूचर के जितने भी टेंस होते हैं उसके चार प्रकार होते हैं, तो उसको मैंने क्लियर करवा दिया अलग अलग वीडियो में, चार वीडियो के माध्यम से। तो आज के इस वीडियो में आपको हम एक ही वीडियो में सारा रिवीजन करवा देंगे future tense का, ठीक है। तो चलिए हम रिवीजन करते हैं आज के इस वीडियो में। सबको आपको सबका एक बार फिर से जो है रूल्स आपको बता देते हैं, क्या पहचान होती है बता देते हैं। फिर उसके बाद आपको एग्जाम्पल के थ्रू मैं थोड़ा चीज़ें यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आपको बताते हैं ये सब सारी चीज़ें। उसके पहले मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आप इस वीडियो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, यानी कि पहली बार का मतलब ये हुआ कि अगर आप चैनल पे हमारे नए आए हैं, पहली बार आए हैं, अगर आप वीडियो को इसी को डायरेक्ट देख रहे हैं, तो मैं आपसे ये कहूँगा कि मैं अपने चैनल पे शुरुआत से grammar को लेके चल रहा हूँ और आपको अच्छे तरीके से सिखा सिखा रहा हूँ। तो आपसे मैं एक चीज़ कहता हूँ, वो सभी से कहता हूँ, ठीक है, कि आप शुरुआत से जाके वीडियोज़ को देखते आइए और एकदम अगर मैं बेसिक से लेके चल रहा हूँ तो उसका अच्छा तरीके से आप फ़ायदा उठाइए और शुरुआत से वीडियोज़ को देखते आइए और grammar को शुरुआत से अगर आप देखेंगे तो वो चीज़ जो है ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आती है। तो आप जाके शुरुआत से चीज़ों को देखिए और वहाँ से समझते आइए। चलिए हम आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे फ्यूचर परफेक्ट, फ्यूचर में जो सबसे पहला टेंस आता है वो होता है future Indefinite tense. यानी कि future Indefinite tense का मतलब ये होता है भविष्य, भविष्य का अनिश्चित काल, ठीक है। इंडेफिनिट मीन्स होता है अनिश्चित और फ्यूचर मीन्स होता है भविष्य और टेंस मीन्स होता है काल, ठीक है। यानी कि भविष्य में जो चीज़ें अनिश्चित होती हैं उनको हम कहते हैं future Indefinite tense, ठीक है। तो जो चीज़ें हमें भविष्य में अनिश्चित लगे उनको हम future Indefinite tense कहेंगे। एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं इसको, जैसे कि वह कल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या लगता है, वह कल आएगा, यानी कि कल आएगा वो फ्यूचर की बात है, लेकिन अनिश्चित भी है कि कल आएगा लेकिन कब आएगा ये निश्चित नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से जो फ्यूचर में आपको चीज़ें अनिश्चित लगे वही चीज़ आपको समझ लेना कि future Indefinite tense है, सबसे बड़ी पहचान है ये, ठीक है। चलिए यहाँ पे जो इसका मुख्य रूप से पहचान किया जाता है ये मैंने आपको बता दिया, लेकिन वैसे देख के उसके पहचान करने के लिए आपको जाएगा टाइप की लास्ट में क्रिया मिलेगी, जाएगा, रहेगा, सोएगा, बैठेगा, उठेगा, ठीक है, कुछ भी इस टाइप से, यानी कि लास्ट में गा गे गी टाइप की क्रिया आपको मिलेगी। तो इस टाइप यानी कि इसकी जो पहचान होगी गा गे गी से आप करेंगे तो आपको अच्छे तरीके से यहाँ पे चीज़ें क्लियर रहेंगी कि ये future Indefinite tense है। तो future Indefinite tense के लिए आपको लगाना कुछ नहीं होता है, विल या शैल, ठीक है, या तो विल लगाइए या तो शैल लगाइए। आपको दोनों चीज़ें विल या शैल में से एक ही चीज़ लगानी होती है। आपको विल वहाँ पे लगाना है जहाँ पे आपको आई और वी ना दिखे, जहाँ पे आई और वी रहता है वहाँ पे शैल होता है, ठीक है। तो आई और वी के साथ शैल लगाना होता है और और सबके साथ विल का यूज करना होता है। विल या शैल लगाने के बाद आपको क्रिया में अगर नहीं है तो नॉट आपको जो उसकी क्रिया है, जैसे जाना है, खाना है, रुकना है, बैठना है, ठीक है, जो उसकी क्रिया होगी, जैसे यहाँ पे जाना है गो, ठीक है, तो उसके पहले यानी कि उसकी क्रिया के पहले ही आपको नॉट लगा देना है, ठीक है। तो यानी कि will shall plus not go type की क्रिया आपको लगानी है। गो के पहले यानी कि जो उसकी क्रिया उसके पहले ही हमेशा नॉट आता है, ये आप ध्यान रखिएगा, उसके बाद कभी नहीं होगा। और यहाँ पे हम बात करते हैं इसके एग्जाम्पल की है, ठीक है। Future Indefinite tense की एक एग्जाम्पल यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, सुनिए, वीडियो को ध्यान से सुनिए और चीज़ों को समझिए, तभी जो है सारी चीज़ें क्लियर होंगी। मैं आपसे बार-बार कहता हूँ, वीडियो को स्किप करने से कोई फ़ायदा नहीं है। इससे अच्छा है कि आप सौ वीडियो देखने के बजाय एक वीडियो को अगर अच्छे तरीके से देखते हैं, वो चीज़ आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आती है। तो वीडियो को स्किप मत करिए, शुरू से लेके अंत तक देखिए अगर आपको चीज़ों को समझना है तो, अन्यथा आप स्किप करके जाइए। कई वीडियोज आपको यूट्यूब पे मिलेंगी, कई, कोई भी वीडियो आप देख सकते हैं, आप स्वतंत्र हैं, कहीं पे भी आप जाके वॉच कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। चलिए यहाँ पे विल शैल, मैंने आपको बताया कि विल या shall plus not go type की क्रिया, इसका मैं एक एग्जांपल अब आपको बता रहा हूँ। जैसे वह यहाँ आएगा, ठीक है, मैं निगेटिव भी बात करूँगा यहाँ पे, पहले आप सुनिए। वह यहाँ आएगा तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, ही विल कम हियर, ठीक है, ही विल कम हियर के लिए आप, यानी कि वह यहाँ आएगा के लिए ही विल कम हियर हो जाएगा। अगर हम यही बात करें कि वह यहाँ नहीं आएगा तो he will not come here हो जाएगा वहाँ पे, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको ये बताया कि जो आपकी क्रिया है, इसमें क्रिया क्या है, आना है, ठीक है। वह यहाँ नहीं आएगा, उसका जो क्रिया है वो आना है, तो आने के लिए कम होता है। मैंने आपको बताया कि जो आपकी क्रिया होगी उसके पहले ही नॉट आएगा, तो he will not come here वहाँ पे हो जाएगा, ठीक है ना। तो he will not come here. वह यहाँ क्यों नहीं आएगा, तो क्यों के लिए आपको पता है कि वाई होता है, तो why will he not come here. जैसे मैं यहाँ नहीं रुकूंगा ऐसे हो जाए, तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि आई और वी के साथ शैल, क्योंकि मैं के लिए आई आप लगाएंगे, ठीक है। मैं यहाँ नहीं रुकूंगा तो I shall not stay here, हम वहाँ नहीं जाएंगे, we shall not go there, इस टाइप से हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस टाइप से होते हैं एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल मैं नीचे आपको बता रहा हूँ, वहाँ पे भी अच्छे तरीके से समझाऊंगा, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको इसलिए बता दिया ताकि आपको थोड़ी सी इस पर पकड़ बन जाए और नीचे मैं जब एग्जाम्पल बताऊँ तो आपको एकदम अच्छे तरीके से इस चीज़ पे, अ, जो है समझदारी बन जाए। चलिए यहाँ पे उसके बाद जो है दूसरा एग्जाम्पल हमारे पास है, अ, दूसरा एग्जाम्पल नहीं है, दूसरा जो है हमारे पास टेंस future continuous tense है। तो future Indefinite tense मैंने बता दिया आपको रूल, future continuous tense के बारे में हम बात करते हैं। फ्यूचर मीन्स होता है भविष्य, मैंने आपको बताया। Continuous का मतलब होता है किसी चीज़ का जारी होना। आपको ये पता होगा कि कोई चीज़ अगर जारी है तो उसको हम Continuous कहते हैं। जैसे कहते हैं कि नहीं कंटिन्यू करो, कंटिन्यू करो, तो कंटिन्यू का मतलब उस चीज़ को हम जारी करेंगे, यानी कि उस चीज़ को हमेशा, अ, यानी कि करते रहेंगे। कंटिन्यू का मतलब उस चीज़ का करते रहना, ठीक है, जब तक वो चीज़ चलेगी तब तक उसको हम कंटिन्यू बोलते हैं।
तो मुख्य क्रिया जो उसमें जब तक जारी रहेगी तब तक आप उस चीज़ को कंटिन्यू मानेंगे। जैसे वह वहाँ जा रहा होगा, ठीक है, इस टाइप से अगर वाक्य मिले आपको तो वहाँ पे आप समझिएगा कि ये future continuous tense है। वह वहाँ जा रहा होगा, जो उसका जाना है वो जब जा रहा है तो वो अभी कंटिन्यू है, ठीक है ना, क्योंकि वो जा रहा है। अगर वो रुक जाएगा तो वो वो बात की बात है, लेकिन अभी वो जा रहा है, जा रहा है यानी कि उसका काम अभी हो रहा है, वो अभी रोका नहीं है काम को। किसी काम को जब वो रोक देगा तब वहाँ पे कंटिन्यू नहीं होगा। जब कोई काम चलता रहेगा, ठीक है, जब कोई काम चलता रहेगा, मान लीजिए कोई काम चल रहा है तो उसको हम कंटिन्यू कहेंगे। कोई भी चीज़ हो जो आपको चलती नजर आए, वो रुकी ना हो, उसी चीज़ को आप कहेंगे कि कंटिन्यू है, ठीक है। चलिए कंटिन्यू इस टाइप से आप समझिएगा। फ्यूचर यानी कि भविष्य, मुख्य क्रिया जारी, उसके बाद काल मैंने आपको बताया, टेंस मीन्स काल होता है। विल या shall plus not be going type की इसमें क्रिया लगानी होगी आपको, ये आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आपको एक चीज़ ये ध्यान रखना है कि not be going ये हमेशा साथ में रहेंगे, ठीक है, ये तीनों हमेशा साथ में ही रहेंगे। आपको विल या सेल कहाँ पे लगाना है आपको अच्छे तरीके से पता है, आई और वी के साथ सेल लगाना है और सबके साथ आपको विल का यूज करना है। वाक्य में क्या रहेगा, जा रहा होगा, जा रहे होंगे, जा रही होंगे, कुछ भी हो सकता है, रहा रही रहे होगा, होगा होगी होगी होगा, इस टाइप से रहेगा वाक्य में। तो इस टाइप से आपको वाक्य में रहेगा, ये मैंने आपको बता दिया, यानी कि will shall plus not be going type की आपको क्रिया मिलेगी। यहाँ पे इसको आपको इस तरीके से समझ लेना है। तो यहाँ पे मैं चलिए एक एग्जांपल आपको बता रहा हूँ, इसको आप सुनिए, ठीक है, सुनिए ध्यान से सुनिए। वह वहाँ जा रहा होगा तो he will be going there कर देंगे, ठीक है, he will be going there. He के साथ क्या होगा, विल, आई और वी आएगा, आई और वी आएगा तभी आपको सेल लगाना है, ही आया है तो वहाँ पे विल लगाएंगे आप, ठीक है। तो वह वहाँ जा रहा होगा तो he will be going there कर देंगे आप, ठीक है। वह वहाँ नहीं जा रहा होगा तो he will not be going there. यहाँ पे नॉट आपको पहले ही लगा देना है, बी के, बी गोइंग के पहले ही आपको नॉट लगाना है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। कुछ भी क्रिया हो, जाना हो, रुकना हो, पढ़ना हो, सोना हो, बैठना हो, ठीक है, कुछ भी हो सकती है, जो भी क्रिया हो आपकी, वहाँ पे उसी के अनुसार आपको यहाँ पे जो गो है उसके अनुसार आप चेंज कर लेंगे। आना है तो कमिंग हो जाएगा, रुकना है तो स्टेइंग हो जाएगा, बैठना है तो सिटिंग हो जाएगा, ठीक है। बैठना, रुकना और किसी चीज़ का पड़ा होना और कुछ चीज़ें और हैं, तो ये सब चीज़ चीज़ें जो है जारी होती है, Continuous में मानी जाती हैं। भले ही आपको रहा रही नहीं मिलेगा उसमें, लेकिन वो चीज़ Continuous में होती है। जैसे आप कहीं पे बैठे हैं तो वो चीज़ जो है जारी है, ठीक है, यानी कि आप बैठे हैं अभी, अभी आप वहाँ से उठे नहीं या फिर आप कहीं गए नहीं। मैं जैसे आप मुझसे कह दें कि मैं यहाँ भी बैठा हूँ, तो वो चीज़ Continuous में आप ऐसे समझ सकते हैं कि आप अगर वहाँ बैठे हैं तो आप एक चीज़ यहाँ, यानी कि आप बैठे ही हैं, ठीक है, वो जो आपका बैठना है वो अभी जारी है, वो अभी आपका बैठना चल रहा है, आप उसके अनुसार दूसरी स्टेज में भी नहीं गए हैं, आप अभी बैठे ही हैं, आप दूसरे स्टेज में, यानी कि स्टेज का मतलब ये हुआ कि दूसरी अवस्था आपकी बदली नहीं है, आपकी जो, आपका जो अवस्था है वो बैठना ही है, आप वहाँ से गए नहीं, ना तो आप चले हैं ना तो कुछ किए हैं, आप बैठे हैं, ठीक है, इसलिए वहाँ पे हम मानते हैं Continuous, ठीक है। चलिए, विल या शैल नॉट बी गोइंग, वह वहाँ क्यों नहीं जा रहा होगा, तो why will he not be going there कर देंगे, why will he not be करेंगे वहाँ पे, ठीक है, he not be, he not be going, why will he not be going, ठीक है। ये मैंने आपको बताया कि नॉट बी गोइंग आए वाक्य में तो भी साथ रहेगा, बी गोइंग आए तो ऐसे रहेगा, ठीक है, नॉट आए तो बी गोइंग के हमेशा साथ में रहेगा, ये आप ध्यान रखिएगा। चलिए हम चलते हैं यहाँ पे future perfect tense की बात करते हैं। Future perfect tense का मतलब यह होता है भविष्य मुख्य क्रिया में, फ्यूचर मीन्स होता है भविष्य, परफेक्ट का मतलब होता है पूरा होना। आपको ये पता होगा कि परफेक्ट मीन्स ये काम एकदम परफेक्ट हुआ है, यानी कि अच्छे तरीके से हुआ है, पूर्ण हो गया है, बढ़िया हुआ है, ठीक है। वहाँ पे जो परफेक्ट होता है, इसका मतलब होता है कि पूरा होने का अर्थ, मुख्य क्रिया में पूरा होने का अर्थ यहाँ पे होता है परफेक्ट का मतलब, ठीक है। तो यानी कि जहाँ पे आपको ये लगे कि भविष्य काल है, future tense है, और वहाँ पे जो क्रिया है वो पूरी हो रही है, वो कंप्लीट हो रही है, तो वहाँ पे आपको ये समझ लेना है कि ये future perfect tense है। तो future perfect tense के लिए जो आपको हेल्पिंग वर्ब लगानी होती है वो आपको लगानी होती है विल या shall plus not have, plus not have gone. Not आपको वहाँ लगाना है जहाँ पे नहीं हो, अगर नहीं नहीं है वाक्य में, मैंने आपको ये नॉट ऐसे इसीलिए ब्रैकेट में दिया है क्योंकि नॉट आपको ज़रूरत पड़ने पे ही लगाना है, हर जगह नहीं लगाना है। नहीं नहीं रहेगा तो आपको वाक्य में नॉट की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो वाक्य अगर सिंपल है तो विल या शैल लगाएंगे, उसके बाद have gone कर देंगे। नॉट है तो उसके पहले ही आपको नॉट लगा देना है। तो विल या shall plus not have gone type की आपको क्रिया लगानी है, उसके बाद इसमें जा चुका होगा, गया होगा टाइप की आपकी जो पहचान होगी क्रिया की, इस तरीके से करेंगे आप। जा चुका होगा या गया होगा, इस टाइप से जो है क्रिया की यह पहचान की जाती है। लास्ट में वाक्य वाक्य के आपको यही मिलेगा, जैसे वह यहाँ से जा चुका होगा, तो यहाँ पे आपको वाक्य में क्या लग रहा है, कंप्लीट हो रहा है कि नहीं वाक्य। वाक्य जहाँ पे मैंने आपको बताया कि कंप्लीट हो, यहाँ पे जो वाक्य है वो कंप्लीट हो रहा है कि वह यहाँ से जा चुका होगा, यानी कि यहाँ से वो चला गया है, ठीक है, चला गया है या जा चुका है एक ही बात है, ठीक है, चला गया होगा, जा चुका होगा, वही बात है। तो आपको इसको थोड़ा कॉमन सेंस लगा के समझना है कि यहाँ पे वाक्य में पूरा होने का अर्थ आ रहा है कि नहीं। अगर वाक्य में पूरा होने का अर्थ आ जाए, यानी कि वाक्य कंप्लीट हो जाए, आपको लगे कि ये चीज़ अब पूरी हो चुकी है, वाक्य जो बोला गया है उसमें पूर्ण होने का अर्थ आ चुका है, तो आपको वहाँ पे समझ लेना है कि यहाँ पे future perfect tense है, ठीक है। सब वाक्यों में नहीं, जहाँ पे आपको होगा होगी हो गया मिले वहीं पे आपको फ्यूचर समझना है। था थे थी है लास्ट में तो वहाँ पे पूरा होने का अर्थ आ रहा है तो वो पास्ट होगा। है है वा है है वाक्य में लास्ट में, वहाँ पे आपको पूरा होने का अर्थ आ रहा है वाक्य में, तो वहाँ पे आपको प्रेजेंट समझना है। लेकिन वाक्य में होगा होगी हो गया है, वहाँ पे पूरा होने का अर्थ आ रहा है तो वहाँ पे आपको फ्यूचर समझना है। तो ये आपको थोड़ा सा कॉमन दिमाग लगाना है, ये नहीं कि आपको सबको फ्यूचर यानी कि परफेक्ट ही मानने लगे, चाहे आप मतलब कि प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर कुछ ध्यान ही नहीं दे रहे हैं और कह रहे हैं कि सब चीज़ें जो है परफेक्ट हैं। आपको ये सबसे बड़ी चीज़ ध्यान रखनी है कि फ्यूचर है कि पास्ट है कि प्रेजेंट है, ठीक है। चलिए यहाँ पे आप अपने अनुसार जो क्रिया की है वो पहचान कर लीजिएगा। तीनों जो है क्रियाएं सेम होती हैं, सबका पूरा होना ही होता है वाक्य में। आपको वाक्य में प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर की पहचान करने के लिए है, था और होगा का पहचान करना होता है। तो इस टाइप से अगर आप पहचान कर लिए वाक्य की तो आपका जो वाक्य है वो क्लियर हो जाएगा कि प्रेजेंट है, पास्ट है या फिर फ्यूचर है, ठीक है। तो आपको ये वाक्य क्लियर कर लेना है, उसके बाद ही आपको विल या सेल अगर फ्यूचर लगे तो ही लगाना है। चलिए विल या सेल मैंने आपको बताया कि आई और वी के साथ सेल और सबके साथ will plus not have gone, इस टाइप की क्रिया लगेगी। एग्जाम्पल के थ्रू मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर करूँगा, बात को ध्यान से सुनिए, वीडियो को स्किप मत करिए। और एक चीज़ कहना चाहूँगा, वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, ठीक है। अभी तक आप वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक करिए, तुरंत करिए, क्योंकि लाइक करने से हमारा जो उत्साह है वो बढ़ता है और आपको और मैं अच्छे तरीके से यहाँ पे खुशी हमको मिलती है कि हम और अच्छे तरीके से आप लोगों को बता पाएँ, अच्छे तरीके से आप लोगों को समझा पाएँ। चलिए, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी करिएगा, और सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है, कोई चार्ज नहीं है कि आपको सब्सक्रिप्शन का चार्ज देना पड़ेगा। सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करिए, जो सब्सक्राइब लिखा है रेड कलर का, वहाँ पर सब्सक्राइब पे क्लिक करिए। उसके बाद साइड में बेल आइकन आएगा, यानी कि घंटी आएगी एक, उस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद वहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे आल का ऑप्शन आएगा, ठीक है। एक आल का ऑप्शन रहेगा, वहाँ पे आपको सेट प्रेस कर देना है। जैसे आप आल पे प्रेस करेंगे, हमारी जब भी वीडियो, जो भी वीडियो पब्लिश होगी, आपको सारी वीडियो आपको मिलते रहेगी, समय समय पर आप उसको देखते रहिएगा। चलिए यहाँ पे हम इसका जो बात करने वाले थे एग्जाम्पल के बारे में, जैसे वह वहाँ जा चुका हो, जा चुका होगा तो he will have gone there, ठीक है। वह वहाँ नहीं जा चुका होगा, he will not have gone there. वह वहाँ क्यों नहीं जा चुका होगा, why will he not have gone there. और अगर वाक्य में क्या आता है, मैं, आई और वी जैसे आता है, मैं अपना काम पूरा नहीं कर चुका होगा, ठीक है, तो I shall have not completed our work, my work, I के साथ अपने में माई होता है, ठीक है। मैंने ये भी चीज़ आपको अच्छे तरीके से बताई है, क्लियर की है। चलिए यहाँ पे आपको मैंने ये भी बताया, ये चीज़ मैं आपसे बताना चाहूँगा कि जोड़ा वाली टाइप की क्रिया यानी कि बिफोर आफ्टर की जो क्रिया होती है, यानी कि क्रियाएं दो होंगी। जैसे कि डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था, एक डॉक्टर का आना है, एक रोगी का मरना है, तो इसमें दो क्रियाएं हैं, एक आना है एक मरना है, ठीक है। पहले जो है वाक्य को जोड़ने का काम कर रहा है, डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था, एक डॉक्टर का आना है क्रिया और एक रोगी का मरना है, तो जो चीज़, तो इसमें दो क्रियाएं हैं, एक आना एक मरना, ठीक है। तो जहाँ पे ऐसी दो क्रियाएं लगे, आपको वहाँ पे एक साइड में विल, विल या shall plus have gone type की क्रिया लगानी है और दूसरे साइड में आपको लगा देना है यस, गो या गोज टाइप की क्रिया। इसका मतलब क्या हुआ, आपको वहाँ पे सिंगुलर लगे वाक्य तो आपको वहाँ पे गो टाइप की क्रिया लगानी है, यानी कि आपको केवल उसकी जो क्रिया होगी वही लिखनी है। अगर आपको वहाँ पे प्लूरल दिखता है तो ही आपको क्रिया लिखनी है, अगर सिंगुलर है तो आपको यहाँ पे यस या यस का यूज करना है। जैसे एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, थोड़ा सा समझिए इसको। डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका था।
द रोगी मर चुका होगा, इस टाइप से होगा, ठीक है। तो डॉक्टर के आने से पहले रोगी मर चुका होगा, the patient will have died before the doctor comes, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, कम्स, क्योंकि डॉक्टर जो है वो अकेला है तो इसलिए इसके लिए वहाँ पे कम का कम्स हो जाएगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पे कम्स हुआ। और जैसे बहुवचन आ जाए वाक्य तो वहाँ पे केवल कम ही होगा, ठीक है। जैसे आई, तो जो है इस टाइप से आपका future tense हो गया, future perfect tense हो गया। Future perfect tense का मैंने एग्जांपल भी आपको यहाँ पे बता दिया है, कुछ अच्छे तरीके से समझाया भी है। आगे चलिए, ढेर सारे हमारे पास एग्जाम्पल है, वहाँ पे हम और अच्छे तरीके से उसको समझने की कोशिश करेंगे। हम बात करते हैं future perfect continuous tense की। Future perfect continuous tense आप लोगों ने कल वाली वीडियो को शायद अभी तक नहीं देखा होगा तो वो आप जाके देखिए। Future perfect continuous tense को मैंने अच्छे तरीके से वहाँ पे बताया हुआ है। चलिए, यहाँ पे फ्यूचर मीन्स होता है भविष्य, आपको पता है। Perfect Continuous का मतलब ये हुआ समय के साथ मुख्य क्रिया जारी, यानी कि जो इसकी क्रिया होती है इसमें समय भी जुड़ा होता है। तो समय जिस क्रिया में आपको जुड़ा हुआ मिले वहाँ पे लास्ट में होगा होगी हो गया रहे तो आपको समझना है कि future perfect continuous tense है, ठीक है। यहाँ पे इसके लिए जो रूल्स होता है वो होता है विल या shall plus not have been going type की क्रिया, यानी कि आपको विल या शैल लगाना है, आई और बी के साथ शैल और सबके साथ विल। विल या शैल लगाने के बाद आपको अगर वाक्य में नॉट मिले तो नॉट लगाइए have been going के पहले ही, ठीक है। तो इस टाइप से वाक्य में समय रहता है, दो घंटे से दो बजे से जा रहा होगा। दो घंटे से का मतलब हुआ कि आपको वाक्य में कोई भी पर्टिकुलर टाइम दे देगा और आपको वाक्य में ये समझना है कि समय जो है वो हमारा निश्चित है या फिर अनिश्चित है। तो ठीक है, आपको जहाँ पे समय निश्चित मिले वहाँ पे से के लिए आपको सिंस लगाना है, ठीक है। जैसे दो बजे से, ये जो दो बजना है वो निश्चित है, इसलिए जैसे चार बजे से दस बजे से जो भी बजने वाला समय है, जैसे रविवार से हो गया, बजने वाला समय का मतलब ये हुआ जो भी समय निश्चित है। जैसे अगर हम कहेंगे कि चार घंटे से, पाँच घंटे से, एक घंटे से, दो घंटे से, पाँच घंटे से, ये जो घंटा वाला समय होता है वो निश्चित नहीं होता है कि कब का यह है, ठीक है। लेकिन जो पर्टिकुलर हम डेट की बात कर दें या फिर किसी दिन की बात कर दें, जैसे हम कह दें कि रविवार से, सोमवार से, मंगलवार से, जनवरी से, किसी हम सप्ताह की भी बात कर सकते हैं, किसी महीने की बात कर दें जैसे जनवरी से, किसी हम जैसे हम साल की भी बात कर सकते हैं, जैसे एक एक साल से, ठीक है। तो जो भी जहाँ पे समय निश्चित लगे, ये सब हम, जैसे ये सब चीज़ें मैंने अभी बताई, ये सब सारी चीज़ें निश्चित हैं। और जैसे अनिश्चित चीज़ की हम बात करें तो जैसे दो घंटे से है और जैसे पाँच दिनों से, तो दो घंटे से का मतलब ये हुआ कि ये जो दो घंटा है आपका ये निश्चित नहीं है, कब का दो घंटा है, सुबह का है, शाम का है, दोपहर का है, ये जो दो घंटा है आपका वो निश्चित नहीं है, दो दिन पहले का है या फिर आप किस दो घंटे की बात कर रहे हैं ये आप हमें नहीं बता रहे हैं। आप, आप अगर हम हमसे ये कहेंगे कि हम रविवार से इस घर में रुके हैं तो हम ये समझ जाएंगे कि आप रविवार से हैं। आप हमसे ये कह देंगे कि हम दो घंटे मैच खेले थे, आप कब खेले थे ये तो मुझे नहीं बताया आप, तो वो समय निश्चित नहीं है, ठीक है। तो जहाँ पे आपको समय निश्चित लगे वहाँ पे से तो आता ही है। जैसे दो घंटे से आए तो वहाँ पे आपको फॉर टू आवर्स करेंगे, दो बजे से आए तो समय निश्चित है, यहाँ पे since two hours since two o'clock कर देंगे, ठीक है, इस टाइप से। तो सिंस फार के साथ इसमें समय भी जुड़ा होता है। चलिए अब हम बात करते हैं एग्जाम्पल पे, चलते हैं एग्जाम्पल पे और आपको अच्छे तरीके से यहाँ पे समझाने की कोशिश करते हैं। जैसे वे यहाँ क्या करेंगे, ठीक है, यहाँ पे क्या है, वे यहाँ क्या, क्या का मतलब होता है वाट, ठीक है, तो what will they do here कर देंगे यहाँ पे। वे यहाँ क्या करेंगे तो what will they do here. ये हमारा क्या है, ये हमारा है future indefinite tense. Future indefinite tense मैंने आपको क्या बताया कि जाएगा टाइप की क्रिया, करेंगे, करेगा, करेंगे, करेगी, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, गा गे गी गु गा, कुछ भी हो सकता है, यह आप अपने हिसाब से समझिएगा इसको, अपने हिसाब से क्या यही इसकी पहचान ही होती है। तो what will they do here कर देंगे। यहाँ पे दूसरा एग्जाम्पल जो हमारे पास है, उससे यहाँ किसने बुलाया होगा। अब आपको वाक्य में यह समझना है कि वाक्य पूरा हुआ है या फिर अधूरा है। उसे यहाँ किसने बुलाया होगा, यानी कि ये वाक्य कंप्लीट हो चुका है और किसी ने बुलाया है उसको और वो आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो उसको किसी ने बुला चुका है और वो यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो वे यहाँ किस, उसे यहाँ किसने बुलाया होगा, तो who will have called him here हो जाएगा। यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, विल या shall plus have gone, will या शैल, यहाँ पे हु है इसलिए यहाँ पे विल हुआ, फिर हैव फिर गॉन का मतलब ये हुआ कॉल्ड, ठीक है। यानी कि गो वेंट गॉन जो क्रिया होती है, यानी कि go first form, went second form, gone third form, तो काल का जो सेकंड और थर्ड फॉर्म होता है वो कॉल्ड ही होता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे हम लिखेंगे कॉल्ड, सेकंड और थर्ड दोनों एक ही होता है, तो यहाँ पे हम कॉल्ड करेंगे। यहाँ पे जो गॉन होता है वो अलग होता है, यहाँ पे जो कॉल्ड होता है दोनों सेम होता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे हम कॉल्ड कर दे रहे हैं। उसे यहाँ किसने बुलाया होगा, तो who will have called him here, ठीक है। तीसरा एग्जाम्पल हमारे पास है, तुम उसे कहाँ भेजोगे, तो where will you send him, where will you send him, ठीक है, where will you send him कर देंगे यहाँ पे, क्योंकि ये जो है future Indefinite tense है यहाँ पे। चलिए यहाँ पे उन्होंने आज कौन सा काम किया होगा, तो कौन सा काम के लिए आपको क्या करना है, which work, which work will they have done today, यहाँ पे हो जाएगा। तो which work will they have done today यहाँ पे आप कर देंगे। तो इस टाइप से ये भी एग्जाम्पल हो जाएगा। उसके बाद हम चलते हैं पांचवें एग्जाम्पल पे। यहाँ पे क्या, यहाँ पे जो ये था ये future perfect future perfect tense है, ये आपको समझ में आया होगा। विल हैव डन टाइप की क्रिया प्रयोग हुई है, विल हैव डन, ठीक है, यहाँ पे प्रयोग हुआ है। उन्हें कौन पढ़ा रहा होगा, यहाँ पे जो क्रिया है ये future continuous है। यहाँ पे future continuous है, मैंने आपको क्या बताया था उसका रोल विल या शैल है प्लस बी गोइंग टाइप की क्रिया, तो who will be teaching him यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद है हमारे पास छठा एग्जाम्पल, छठा एग्जाम्पल है, वे यहाँ कब से खड़े होंगे, तो since when will they have been standing here, यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि कब से के लिए सिंस when होता है। ये जो क्रिया है ये क्या है आपकी, ये है future perfect continuous tense, क्योंकि इसमें समय जुड़ा हुआ है। कब से यानी कि समय जुड़ गया और ये क्रिया जारी भी है, खड़ा होना जारी है, ठीक है। तो ये कब से खड़े होंगे, तो सिंस when यहाँ पे हो जाएगा, since when will they have been standing here यहाँ पे हो जाएगा। यहाँ पे उसके बाद सातवां एग्जाम्पल है, वह यहाँ कितने बजे से रुकी होगी, तो यहाँ पे कितने बजे से के लिए होता है सिंस what time, इसमें भी समय आ गया, और रुकना जो होता है वो जारी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंस what time होता है कितने बजे से के लिए, will she have been staying here यहाँ पे हो जाएगा। तो इस टाइप से सातवां एग्जाम्पल हो गया। उसके बाद हम चलते हैं आठवें एग्जाम्पल पे। यहाँ पे हमारे पास जो आठवां एग्जाम्पल है, वे यहाँ क्यों बैठे होंगे, यहाँ पे जो क्रिया है ये क्या आपको लग रही है, ये क्या आपको लग रही है, हमें कमेंट करके बताइए। ये क्रिया कौन सी है हम आपको ये नहीं बताएंगे, यहाँ पे आप इस क्रिया को हमको कमेंट करके बताइएगा वे यहाँ क्यों बैठे होंगे। ये आप हिंदी में लिखिएगा कमेंट बॉक्स में, और उसका जो ट्रांसलेट है वो भी आप english में वहाँ पे लिख के बताइएगा। ट्रांसलेट का, ट्रांसलेट की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, इस क्रिया को आप लिखिएगा वे यहाँ क्यों बैठे होंगे, इतना आप लिखिएगा। उसके बाद वहाँ पे आप नीचे लिख दीजिएगा कि कौन सी ये क्रिया है, future Indefinite है, अ, कौन सा ये टेंस है, future Indefinite है कि Continuous है कि परफेक्ट है कि Perfect Continuous, ठीक है। आप कमेंट में हम लिख के बताइए, देखते हैं आप लोग कितने लोग सही बताते हैं। तो why will they be sitting here, या यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको ये पता होगा कि will they be जो टाइप की क्रिया यूज होती है वो किसमें होती है, ठीक है। तो आप कमेंट में बताइए, कमेंट में, ठीक है, बताइएगा ज़रूर। सोने से पहले उसने क्या खाया होगा, सोने से पहले उसने क्या खाया होगा, यहाँ पे क्या के लिए आपको वाट करना है, तो what will he have eaten before sleep, ठीक है। क्या पहले आया है वाक्य में, वाक्य में है कि सोने से पहले, ठीक है। पहले के लिए मैंने आपको ये बताया था कि ये जोड़े वाली टाइप की क्रिया होती है, बिफोर या आफ्टर आ जाए वाक्य में, तक आ जाए वाक्य में, और की आ जाए, तो वाक्य सब, ये सब सारे वाक्य जो है जोड़े वाक्य होते हैं। तो यहाँ पे जोड़े का मतलब ये हुआ कि एक सोना है एक खाना है, ठीक है, दो इसमें क्रियाएं हो रही, जोड़ा क्रिया है, इसमें जोड़ी क्रियाएं हैं, एक सोना है एक खाना है। तो जहाँ पे दो क्रियाएं मिले आपको वहाँ पे एक साइड में will have gone type की क्रिया लगानी है और दूसरे साइड में आपको अगर future tense है तो यहाँ पे, अ, first form of the verb लगानी है, अगर से, अ, यानी कि यस या यस टाइप की क्रिया भी लगानी है, जैसे कि इंडेफिनिट में लगाई जाती है आपके, अ, प्रेजेंट इंडेफिनिट में जैसे किया जाता है, यानी कि यस या यस आप लगाइएगा, अगर आपको बहुवचन मिले तो आपको सी-, सीधे क्रिया ही लिख देनी है। यहाँ पे ही है इसलिए यहाँ पे स्लीप्स हो गया, अगर यहाँ पे आई होता तो केवल स्लीप होता, क्योंकि आई बहुवचन है, ही एक वचन है, यानी कि ही सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पे स्लीप्स हो गया, ठीक है। तो what will he have been, he have eaten before he sleeps हो जाएगा यहाँ पे। यही यहाँ पे अगर पास्ट टेंस होता, सोने से पहले उसने क्या खाया था, तो यहाँ पे स्लेप्ट हो जाता, ठीक है। ये आपको पता होगा, मैंने पहले बता भी चुका हूँ। चलिए मेरे नहाने से पहले माँ ने खाना बना लिया होगा, मेरे नहाने से पहले माँ ने खाना बना लिया होगा। यहाँ पे आपको क्या समझना है कि पहले के बाद वाला ये पहले माँ ने खाना बना लिया होगा, ये आपको करना है। Mother will have cooked food before I bath, ठीक है। यहाँ पे जो बाथ की स्पेलिंग होती है बी ए टी एच नहीं होती, B A T H E होती है, ठीक है। तो ये होता बात ही नहीं होगा, ये बात होता है, ठीक है। मेरे नहाने से पहले माँ ने खाना बना लिया होगा, तो आई बात ये first form of the verb है बात का, ठीक है, क्योंकि आई है यहाँ पे केवल इसलिए यहाँ पे बात हुआ। मैंने आपको क्या बताया, जोड़े वाली टाइप की क्रिया होगी तो एक साइड में विल हैव गॉन टाइप की क्रिया लगेगी, तो यहाँ पे लग चुकी है विल हैव कुक्ड, ठीक है। तो विल हैव कुक्ड लग चुका है एक साइड में, first form of the verb यहाँ पे लगी है बात केवल, ठीक है। उसके बाद ग्यारहवां हमारे पास एग्जाम्पल है, वह दो बजे से किसे पढ़ा रहा होगा। तो यहाँ पे होम मीन्स होता है किसे या किसको, तो होम वह दो बजे से किसे पढ़ा रहा होगा, तो whom will he have been teaching since two o'clock कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे आ, किसे पढ़ा रहा होगा, उसके लिए आपको मैंने बताया कि जो ये वाक्य है ये कौन सा वाक्य है, ये कौन सा टेंस है, ये है आपका वाक्य में क्या जुड़ा हुआ है, दो बजे से, ये समय वाक्य में जुड़ गया है। तो आपको ये समझ लेना है कि जिस वाक्य में समय जुड़े और लास्ट में होगा भी हो, तो आपको होगा होगी होगे से ये तो पहचान ही हो ही जाती है कि future tense है, लेकिन आपको ये नहीं समझ में आता है कि ये कौन सा टेंस है, इंडेफिनिट है, Continuous है, Perfect है कि Perfect Continuous है। तो यहाँ पे समय जुड़ा है, तो समय जिस वाक्य में जुड़ा रहे उसमें आपको समय के साथ यानी कि मुख्य क्रिया जिसमें जिस वाक्य में जारी है वो वाक्य आपको Perfect Continuous समझना है। यहाँ पे समय है और समय के साथ जो इसकी मुख्य क्रिया है ये पढ़ रहा होगा, ये जारी है, पढ़ रहा पढ़ना इसका जो है यहाँ पे जारी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, whom will he have been teaching, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको ये रूल बताया है कि आपको ही जैसे आए तो यहाँ पे विल ही लगाना है, आई और वी आए तभी आपको सेल लगाना है। यहाँ पे होम है पहले प्रश्नवाचक, तो यहाँ पे विल करेंगे, उसके बाद यह है तो उसके बाद ये कर देंगे ही, तो whom will he have been teaching since two o'clock. यहाँ पे जो समय है दो बजे से वो निश्चित है, इसलिए यहाँ पे सिंस टू ओ क्लाक हुआ है। अगर समय अनिश्चित होता, दो घंटे से होता, तो यहाँ पे फार टू आवर्स यहाँ पे कर देते, ठीक है। चलिए लास्ट एग्जाम्पल है हमारे पास, और एक बात हम आपसे कहना चाहेंगे, वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए। और यहाँ पे मैं बात करता हूँ आपसे लास्ट एग्जाम्पल के बारे में, मेरे आने तक तुमने क्या किया होगा, what will you have done till I come. यहाँ पे टिल आई कम होगा, ये first form of the verb है कम, ठीक है। जोड़े वाली टाइप की क्रिया ये भी है, मेरे आना, एक आना है एक करना है, एक आना है एक किया होगा, ठीक है। तो what will you have done till I come यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो ये क्रिया है ये क्या है, कौन सी क्रिया, आ, कौन सी क्रिया का मतलब ये हुआ कि ये कौन सा टेंस है, ये आप बता दीजिए मुझे। ये टेंस है आपका future perfect tense, ठीक है। Future perfect tense यानी कि जिस क्रिया में पूरा होने का अर्थ होता है उसे हम Perfect tense कहते हैं। अगर वाक्य में लास्ट में हमको होगा मिलता है तो हम उसको मानते हैं कि future perfect tense है ये, ठीक है। आपको उम्मीद करता हूँ कि ये सब सारा चीज़ें जो है समझ में आया होगा, और जो भी आपका डाउट हो हमें कमेंट में आप पूछ सकते हैं, और हम आगे आपसे मिलेंगे नए वीडियो में नए Topic के साथ में। तब तक के लिए आपसे फिर मिलेंगे, चलिए तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।